अपी और चुए की कहान एक राजय में एक राजा का शासंता हसकत हप पूरी शामों शौकत से नगर में उसका जुलूस निकला करता था जहां प्रजा उसके दर्शन किया करती थी एक दिन एक नन्ह चुआ उसी राजनारक से किनारे किनारे कहीं जा रहा था जहां राजा का जुलुस निकलने वाला था वा चुहाता तो चोटा सा मगर उसका गमन बहुत बढ़ाता और वह खुद को सर्वश्रेश्ट और महान समाचता था कुछ देर बाद राज मार्ग से राजा का बव्य जुलुस निकला जिसे देखने लोगों की बीर लगने लगी राजा अपने पूरे दलबल के साथ था उसके साइनिक उसे गेरे हुए थे कहीं मंत्री और अनुचर उसके पीछे थे वह एक विशाल शाही हाथी पर सवार था हाथी शाही था इसलिए उसे बव्यता से सजाया गया था और उसकी शान भी देखते बनते थी जुलुस ने हाथी के साथ एक शाही बिल्ली और एक कुता बीटे राजा का जुलुस देखने को उमंडी भीर राजा के साथ साथ उसके शाही आती के भी प्रशन सा कर रहेती यह सुनकर गमंडी चुले को बहुत बुरा लगा वह हाथी को गौर से देखने लगा फिर सोचने लगा इसमें ऐसे क्या कास बात है जो मुझ में नहीं मैं भी उस जैसे ही हूँ मेरे पास भी दो आंक, दो कान, एक नाक और चार पैर है फिर उसकी कितनी प्रशन सा क्यों उसकी विशाल शरीर के कारण लंबी सुन्ड के कारण, छोटी छोटी आंकों के कारण या जुरीदार जमिंडी के कारण इस कारण एक बात तुम लोग मुझे देख लो उस हाती को भूल जाओगे, मैं हाती से ज्यादा महान हूँ चुए ये सब सोची रहा था कि शाही बिल्ली की नजर उस पर पढ़ गई और उसकी लाट तपक गई जुलुस छोड वह उसकी और लपकी फिर क्या था? चुवा अपनी सारी महनता भूल कर दूम दबा कर बागा बागते बागते वह हाती के सामने आ गया आगे बढ़ते हाती ने उस पिद्य से चुए को देखा तक नहीं और अपना विशाल पैर उठा लिया चुवा उसके पैर के नीचे पुछलने ही वाला था मगर किसी तरह उसने कुद को बचाया वहां से बचा तो कतरना कुटा सामने था जो उसे देख कर गुराया चुवा पूरी जान लगा कर वहां से बागा और राजमार्ग के किनारी स्थ एक्षेद में गुज गया उसका सारा गमंड उतर चुका था उसे समझा चुका था कि वह इतना भी श्रेष्ट और महान नहीं सीख किसी से मात्र रूप रंग की सामनता हमें महान नहीं बनाती महान हमारे गुन और कार्य बनाते हैं झाल